अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back xpacademy.com, जहां पर आप step by steps AutoCAD 2013 Urdu ज़ुबान में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेसन के अंदर AutoCAD के अंदर मैं आपको आपको छत बनाने का, Roof बनाने का तरीक़ेकार बताने जा रहा हूँ। बेसिकली जैसा कि आप जानते हैं, 3D के अंदर हमने देखा हमारी वॉल कैसे बनाई जाती है, then फिर हमने उसके अंदर विंडोज़ बनाना सीखी, फिर हमने उसके अंदर डोर फ्रेम्स बनाना सीखी हैं। अब जो चीज़ हम इस लेसन के अंदर सीखने जा रहे हैं वो ये देखने जा रहे हैं कि आप अपने प्रोजेक्ट जो आप बना चुके हो अभी तक, उसके ऊपर आप अगर आप छत बनाना चाहेंगे तो वो आप कैसे बनाएंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं लेसन। तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल ओपन कर देता हूँ अपना AutoCAD. मैंने AutoCAD ओपन किया, मेरा ये AutoCAD ओपन हो चुका है। ठीक है, मेरी ये फाइल है, इसके ऊपर मैंने छत बनाना है। सबसे पहला काम मैंने क्या करना है, इसका मैप बनाना होगा Roof के लिए, यानी छत के लिए मुझको डिजाइन बनाना होगा, किस चीज़ को आप छत बनाना चाह रहे हो। तो हम क्या कर ले, करेंगे, लेयर्स में से अब कुछ लेयर्स को हम ऑफ कर दे देते हैं। मैं विंडो को ऑफ कर देता हूँ, मैं वॉल को ऑफ कर देता हूँ, मैं मिरर को ऑफ कर देता हूँ। तो ये मैंने कुछ लेयर्स अपनी ऑफ कर दी हैं यहाँ पे। ठीक है, और मैं एक और लेयर लेना चाहूँगा अपने लेयर मैनेजर में जाके, एक और लेयर में बना लेता हूँ Roof के नाम की। मैंने एक Roof के नाम की इधर लेयर बना डाली अपने पास। ठीक है, और इसी को मैं एक्टिव रख देता हूँ, क्योंकि अब जो कुछ भी काम मैंने करना होगा Roof के अंदर ही मैं करना चाहूँगा, इसलिए मैंने इसको एक्टिव रखा है यहाँ पे। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। अब मैं टॉप व्यू पे, अगर मैं टॉप व्यू के ऊपर चला जाऊँ तो मैं इजीली काम कर लूंगा। तो जस्ट इधर आ जाएं व्यू क्यूब के ऊपर और ये टॉप पे आप क्लिक कर डालें। तो मैंने टॉप के ऊपर क्लिक किया, मैं टॉप व्यू के ऊपर आ चुका हूँ यहाँ पे। ठीक है, ये मेरे पास मेरा ये टॉप व्यू है। अब हमने डियर स्टूडेंट्स करना क्या है यहाँ टॉप व्यू के अंदर, मैं इसको टू डी वायर फ्रेम के अंदर दे देता हूँ। मेरे पास कुछ ऐसे नजर आ रहा है। अब मैंने क्या करना है, अपना इधर इसके ऊपर छत का डिजाइन बनाना है। अब बेसिकली जो आपका छत होता है वो थोड़ा सा अगर आप बाहर निकालना चाहें तो उस तरह से आपको बेहतर समझ आएगा। तो मैं इसको ऑफसेट दे देता हूँ हर तरफ से 18-18 इंच का मैं इसे ऑफसेट दे देता हूँ। मैंने इसको 18 इंच का ऑफसेट देना शुरू कर देता हूँ। मैं इसको इस तरह से बाहर देता हूँ, मैं इसको इस तरह से दे देता हूँ, मैं इसको इस तरह से, इस तरह से, और उसके साथ मैं राउंडिंग शेप भी लाना चाहूंगा, यही वाली राउंडिंग शेप। ठीक है, 18 इंच इधर से, 18 इंच इधर से और 18 इंच में इसको इस तरह से दे देता हूँ। ठीक है, और यहाँ से मैं इसको कुछ दे ही देता हूँ, 18-18 इंच का मैंने ऑफसेट दे दिया। ठीक है, अब आप देखिए मैंने मुकम्मल लाइन कोई भी नहीं ली है। कंट्रोल एस कर देता हूँ। मुकम्मल लाइन मैंने क्यों नहीं ली है, क्योंकि अब मैं इसको फिलेट की मदद से आपस में मिला डालूंगा। आप एफ इंटर कर दें अपने कीबोर्ड से फिलेट के लिए।
रेडियस पे क्लिक कर दें और जीरो का से रेडियस दे दें। अब आप एक क्लिक इधर कर दें, दूसरा क्लिक इधर कर दें। फिर मैंने एक क्लिक इधर कर दिया, दूसरा क्लिक इधर किया, एक क्लिक इधर किया, दूसरा मैंने इधर क्लिक कर दिया है, वन इधर, सेकंड वन, फिर इस तरफ, और इस तरह से मैं इसको और इसके साथ मिला देता हूँ। ये मेरे पास वन रहा, देखता हूँ क्यों नहीं मिलता। अच्छा, ये मेरे पास इधर आ जाएगा। हाँ, यहाँ पे कोई ना कोई प्रॉब्लम है आपके पास। अब उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दें। सिंपल मैं मिरर कर देता हूँ, क्योंकि अगर प्रॉब्लम ढूंढने लग गया बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। ये मेरे पास आ गया, ठीक है। मैं इस लाइन को मिरर कर देता हूँ यहाँ पे, और ये मेरे पास आ गई। कंट्रोल एस, और इसको मैं फिलेट कर देता हूँ इसके साथ। यहाँ पे इसके साथ मैंने इसको फिलेट कर दिया, और फिर मैं इसको इसके साथ फिलेट कर देता हूँ। इसको मैंने इसके साथ फिलेट कर दिया, तो मेरे पास ये देखिए एरिया फिलेट हो चुका है। मीन्स अब ये जो मेरे पास बाहर वाला बॉर्डर बना हुआ आया है, ये मेरे छत का बॉर्डर आ चुका है। कंट्रोल एस कर दें। अब आपको इसकी कॉपी लेनी है, यहाँ पे सी ओ एंटर कर दें कॉपी के लिए। आप कॉपी ले लें। इस ऑब्जेक्ट्स को आप ज्वाइन भी कर सकते हो, पॉलीलाइन भी इसके ऊपर लगा सकते हो, पी एडिट भी कर सकते हो, समथिंग लाइक दिस। तो मैं इसको उठा के सीधे इधर आ जाता हूँ, यहाँ पे आगे की तरफ में से क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एस किया। अब मैं थ्री डी व्यू के ऊपर चला जाता हूँ, एस्ट्रोमेट्रिक व्यू के ऊपर चला गया मैं सीधा। ये मेरा एस्ट्रोमेट्रिक व्यू आ चुका है यहाँ पे, ये रहा, ठीक है। अब इसको हम थ्री डी के अंदर कैसे कन्वर्ट करते हैं, कैसे कैसे इसके ऊपर काम करेंगे, वो चीजें हमने इस लेसन के अंदर देखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता जाऊं, मेरे पास ये जो है इसको अब आपने बाउंड्री के अंदर कन्वर्ट कर देना है इस ऑब्जेक्ट को, ठीक है। बाउंड्री के लिए आप बी ओ एंटर कर दें अपने कीबोर्ड से। मैंने इसको बी ओ एंटर किया, इधर आ जाए, पिक, मैं इसको एंटर कर देता हूं, कंट्रोल एस, मेरे पास बाउंड्री एक्टिव हो चुकी है। अब मैं इसकी कॉपी ले लेता हूं यहाँ पे। अब मैं इसको एंटर कर देता हूं यहाँ से आगे की जाना। ये मैंने इसको इधर क्लिक कर दिया, तो ये मेरे पास अब क्लिक कर दे तो देखिए आपके पास फुली ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होकर आ रहा है यहाँ पे। अब मैं इसको एक्सट्रूड ई एक्स टी, आपके पास इसकी कॉपी होना मस्ट है, ई एक्स टी एक्सट्रूड कर दें आप इसको, सिलेक्शन दें, एंटर कर दें। आपको कितनी हाइट चाहिए, नॉर्मली जो मैंने आपको बताई थी हमें थिकनेस जो चाहिए होगी वो हमें फोर से सिक्स इंच की आप थिकनेस यहाँ पर ले सकते हैं। तो मैं सिक्स इंच की थिकनेस ले लेता हूँ। अब आप इसको मूव करें, मैं इसको मूव कर देता हूँ इसके बिल्कुल एंड पॉइंट से। यहाँ पे मैंने नीचे क्लिक किया और सीधा आप चले जाएं अपने इस एंड पॉइंट तक, मैं इस पॉइंट तक आ चुका हूं, ठीक है। ये नहीं कि आपको आपके मैप की बेस मिल चुकी है। अब आप लेयर के अंदर चले जाएं, अपने पास सिर्फ एक लेयर को ओपन कर दें, वॉल की लेयर को। मैंने वॉल की लेयर को ओपन कर दिया।
मैं यहाँ पर आके इसको शेड अप्लाई कर देता हूँ, मेरे पास ये आ रहा है यहाँ पे, और मैं इसको मूव कर देता हूँ यहाँ से। देखिए मूव के ऊपर जाऊंगा, सिलेक्ट पॉइंट दिया, माउस को ऊपर की तरफ लाएं। अब आपके पास 10 फुट और चेंज पे आप क्लिक भी करना चाहें तो क्लिक भी कर सकते हैं, लेकिन माउस के ऊपर लाके 10 फीट्स फीट एंड 6 इंच आप टाइप कर दें तो आपके पास ये परफेक्ट जगह पर आ जाएगा। अब इसके नीचे देखिए यहाँ पर छोटा बॉक्स मौजूद है, ये क्या है, आप यहाँ पर आ जाए, इसके अंदर क्लिक कर डालें और इसको ऊपर की तरफ ले आए, कितना 10 फीट्स एंड 6 इंच। तो मेरे पास ये देखिए ये इसके अंदर आ जाएगा। अब ये मेरे पास पहले बुरा नजर आ रहा था, अब बुरा नजर नहीं आ रहा यहाँ पे। इस तरह से अगर आपको दूसरी तरफ भी लगाना है तो शिफ्ट को प्रेस करते हुए मैं दूसरी तरफ निकला, होल्ड करते हुए इधर आ गया, यहाँ पर आ जाए और मैं फिर इधर आ जाऊंगा, क्लिक किया ऊपर की तरफ 10 फीट्स एंड 6 इंच में से दे देता हूँ। मैंने इसको 10 फीट्स और 6 इंच दे दिया, मेरे पास ये शेप आ गई। शिफ्ट को होल्ड करते हुए माउस मिडल बटन, माउस का मिडल बटन प्रेस किया तो देखिए मेरे पास अब ये मेरा छत बना हुआ आ चुका है यहाँ पे। ठीक है, कंट्रोल एस कर दें, आपने इसको सेव कर दिया यहाँ पे। अब मैं इसको दूसरी तरफ मूव कर देता हूँ, ये रहा। अब ये स्टूडेंट्स, ये तो मेरे पास सिंपली मेरा ऊपर इसका छत बना हुआ आ गया। अब मैं इसके आगे सामने शेड लगाना चाह रहा हूँ इसके ऊपर। अब वो हम कैसे लगाते हैं शेड, उसके लिए वापस आप इधर आ जाएं यहाँ पे बी ऑफ बाउंड्री, मैं पिक पर आ गया, इसको मैंने पिक पॉइंट दे दिया, एंटर कर देता हूँ। ठीक है, इसको मूव कर देता हूँ यहाँ से, मैं मूव के ऊपर आ गया, पॉइंट देकर आप बैक की तरफ आ जाए, यहाँ पे मैंने इसको क्लिक कर डाला, ये रहा। अब अपने पास आप क्या करें, एक रेक्टेंगुलर ड्रॉ करें यहाँ पे, क्योंकि मैं इसके ऊपर शेड बनाना चाहता हूँ। जैसे मैंने आपको एलिवेशन के अंदर बनाना बताया था, टॉप पे आप कैसे शेड लगाते हो, तो इधर आ जाएं आप। अब आप एक रेक्टेंगल के ऊपर चले जाएं, एक पॉइंट दे दें, मैं इसको देता हूँ shift at the rate one eight, यानी कि एक one feet and one feet and six six inch एक तरफ और यही दूसरी तरफ अठारह अठारह इंच। तो मैं इधर आ गया हूँ यहाँ पे। अब आप इसको सिलेक्ट करें तो ये आपके पास मुकम्मल बॉक्स है। आप इसको सिलेक्ट करके तो आप इसको सिलेक्ट करके एक्सप्लोड कर दें। एक्सप्लोड करने के लिए आपको एक्स इंटर कर देना है सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट को। अब देखिए हर चीज़ आपके पास अलहदा अलहदा हो चुकी है यहाँ पे। अब आपने इसको एक ऑफसेट डिफाइन कर देना है। ओ इंटर करें अपने कीबोर्ड से और इसको आप थ्री थ्री का ऑफसेट्स दे दें। मैं इसको थ्री और हर टाइम पे दो दो मरतबा, इधर से भी दो मरतबा और इसको इस तरह से भी दो मरतबा और इसको इस तरह से भी आप इसको टू टाइम पे आप इसको ऑफसेट दे दें थ्री थ्री का। अब पॉलीलाइन आप उठाएं, एक पॉइंट दे दें, दूसरा पॉइंट दे दें, तीसरा, चौथा पॉइंट दें और यहाँ पर पांचवा। ए एंटर करें आर्क के लिए, आपने ए एंटर किया और यहाँ पर आप क्लिक कर डालें इसे, ठीक है। अगेन एल एंटर कर दें लाइन के लिए, आपके पास फिर लाइन आ जाएगी। अब अगेन आप इसको ऊपर की तरफ निकल जाए, यहाँ आगे की तरफ निकल जाए, ऊपर की, ऊपर की तरफ निकल जाए, आगे की तरफ निकल जाए। आप इसको, मैं इसको अंडू कर देता हूँ यहाँ पे, एल एंटर किया, अगेन मैं इसको इस तरफ लेकर आ गया और मैं यहाँ पर कुछ आई थिंक मिस्टेक कर चुका हूँ। मैं इसको स्किप करूंगा दोबारा से, मैं इसको दोबारा से बनाऊंगा, कोई पॉइंट मैंने गलत दे दिया था यहाँ पे। अगेन आप पॉली लाइन पे जाएं, पी एल, आप इसको एक पॉइंट दे दें, दूसरा, तीसरा, चौथा पॉइंट और ये पांचवा पॉइंट। आपने अगेन इसको एंटर कर देना आर्क के लिए, आपके पास ये आर्क आ चुकी है। अब अगेन आप एल एंटर कर दें लाइन के लिए, इसको आप दे दें यहाँ पर छठा पॉइंट दे दें, सातवां पॉइंट दे दें और आठवां पॉइंट दे दें और अगेन अपने आप को रिटर्न कर दें। यहाँ पे इधर आ जाए, सी फॉर क्लोज कर दें इसे। आपने क्लोज किया, अब देखिए आपके पास मुकम्मल ये एक डिजाइन बन जाएगा। आप इसको ऐसे ही बना सकते हैं। सॉरी <laughs> मैं फिर गलत कर रहा हूँ, पॉली लाइन मैं बाज़ औक़ात सम टाइम हो जाता है, आप सोच रहे कुछ हो रहे होते हो, बना रहे कुछ हो रहे होते हो। एनी हाउ, अच्छा आपने इधर क्लिक किया, फिर इधर क्लिक कर दें और ए लगा दें। ए से क्या होगा, आपका आर्क आ जाएगा। आपने इसको इधर क्लिक कर देना है, अगेन मैंने एल एंटर कर दिया, एक क्लिक इधर, दूसरा क्लिक अगेन इधर, तीसरा क्लिक ये रहा और ये चौथा क्लिक, पांचवा क्लिक रहा और control C, simple C press कर दें। जैसे आप सी प्रेस कर देंगे तो आपके पास ये क्लोज हो जाएगा। तो ये ऑब्जेक्ट अब आप इसको मूव करके बाहर लें यहाँ से। मैंने एम एंटर किया अपने कीबोर्ड से, इसको सेलेक्ट कर देता हूँ और इसको मैं उठाकर इधर बाइक जन्म लिया था, तो मुझे ये शेप चाहिए थी, ठीक है। अब इसको डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, मैं इसको 90 के एंगल पे रोटेट कर दूंगा इस ऑब्जेक्ट को। मैं रोटेट पे गया, मैं सिलेक्शन पे गया हूँ, मैं इसको एंटर कर देता हूँ यहाँ पे। मैंने इसको यहाँ पर एक पॉइंट बना डाला और इसको उस तरफ में लेकर जाना चाह रहा हूँ और 90 का मैं इसे एंगल दे दूंगा। तो मेरे पास देखिए ये शेप बनी हुई आ जाएगी। अब आप इसे मूव कर दें यहाँ से, इसको आपने पिक किया इस जगह पे, आगे की तरफ आ जाए और स्टूडेंट्स तो आप इसको सीधा याद रखिएगा उठाकर इधर बाहर की जानिब आपने क्लिक करना है। तो ये इसके अंदर एक बहुत बड़ा लॉजिक है जो लॉजिक आपने फॉलो करना है। तो अब डियर स्टूडेंट्स हमने करना क्या है बेसिकली, ये जो मेरे पास डिजाइन है इसकी मैंने पाथ बनानी है इस लाइन की बेस पे। याद रखिएगा ये जो डिजाइन है आपके पास, इसकी जो आपके पास लेंथ बनती है वो कितनी है, 18 इंच है, 18 इंच। तो आपको ये याद रखना होगा बस अभी, ठीक है। अब मैं क्या कर लेता हूं, इसको एक्सट्रूड करता हूं और पाथ दे देता हूं, देखते हैं क्या करता है ये। आप एक्सट्रूड के ऊपर चलें, सिलेक्शन दे दें, एंटर कर दें, पाथ के ऊपर आ जाएं। मैंने इसको पाथ देने की कोशिश की, तो उसने पाथ नहीं ली क्योंकि मेरे पास पाथ का स्टार्ट पॉइंट नहीं था। तो मैं स्टार्ट पॉइंट बना लेता हूँ अपने पास, ये नहीं कि आप कोई भी दो पॉइंट लें और उनके दरमियान में आप ट्रिम कर डालें। तो मैंने ये दो पॉइंट्स लिए, इसके दरमियान में यहाँ पे ट्रिम कर देता हूँ। मैं इधर ट्रिम पर आ गया और इसको मैं इस लाइन को यहाँ पे ट्रिम करना चाह रहा हूँ, तो मेरे पास ट्रिम नहीं हो पाई। अब देखते हैं इसकी वजह क्या है। शिफ्ट को प्रेस करते हुए और ऊपर की तरफ जाएं यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पर आ जाएं तो मेरे पास इन लाइनों में ऊपर नीचे कोई फर्क आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम ब्रेक कर सकते हैं, बी आर यूज कर सकते हैं आप ब्रेक के लिए, ठीक है। तो मैं ब्रेक की ऑप्शन लगा देता हूँ यहाँ पे, बी आर, मैंने ब्रेक लगा दिया, एक पॉइंट देता हूँ और दूसरा पॉइंट देता हूँ, मेरे पास ब्रेक आ जाएगा, ठीक है। अब आप इस लाइन को, बॉक्स को सिलेक्ट कर दें अगेन यहाँ से और सीधा इधर क्लिक कर डालें। यहाँ पे मैंने इसको क्लिक कर दिया, ई एक्स टी मैंने क्लिक किया, एंटर, पी फॉर पाथ, और पाथ के लिए मैंने लाइन को क्लिक कर दिया। अब जैसे मैंने लाइन को क्लिक किया, आप देखिए वो जो मेरी पाथ थी वो मुकम्मल इस डिजाइन के ऊपर असाइन हो चुकी है, मुकम्मल इस डिजाइन के ऊपर घूम चुकी है। अब मेरे पास क्या होगा, अगर मैं आपको शिफ्ट के थ्रू इसको यहाँ पे डिजाइन आपको दिखाऊं, यहाँ पर आ जाएं तो देखिए आपके पास इस तरह का नीचे ये डिजाइन बना हुआ आ गया है, ये जो अक्सर आपने ऊपर रूफ वगैरह बना हुआ देखा होगा, छत वगैरह बना हुआ देखा होगा। लेकिन यहाँ पे डियर प्रॉब्लम ये है कि इसके बीच में यहाँ पर गैप आ चुका है। अब इस गैप को मैं कैसे खत्म करूंगा? जब तक ये गैप मेरे पास खत्म नहीं होगा तो मैं आगे जा नहीं सकता हूं। अब इस गैप को खत्म करने के लिए आपको करना क्या है, आपको यहां पर चले जाएं इस ऑप्शन के अंदर, प्रेस पुल के अंदर आप यहां पर आ जाएं, इधर क्लिक कर डालें इसे, देखिए एंटर कर डालें। अब ये आपके पास इधर आगे की तरफ नहीं आ रहा, जबकि मैंने आपको पहले बताया था ये आपके पास आगे की तरफ आ रहा था। वापस इधर आ जाएं, यहाँ पे एंटर कर डालें इसे, तो देखिए कोई भी चीज इसको आगे लेकर नहीं आ रही है। तो अब क्या होगा, अब यहां पे मुझे जिस चीज को यूज करना है वो मेरे पास क्या है, मेरे पास इसका एक्सट्रूड है, एक्सट्रूड फेस की ऑप्शन है मेरे पास। अब वो मेरे पास कहां से आएगी, आप मैश के अंदर आ जाएं यहाँ पे ऊपर, तो ये आपके पास ऑप्शन आ जाते हैं एक्सट्रूड फेस। एक्सट्रूड फेस पर आए तो ये जैसे आपने सेलेक्ट किया, ये आपके पास फेस है, आपने इस फेस को सिलेक्ट कर देना है, एंटर कर दें और ये फेस है, आप इसको एंटर करें, इसको मैं आगे की तरफ लेकर आ जाता हूं ये। तो स्टूडेंट्स प्रॉब्लम ये आ गई, यहाँ पे मैं आ चुका हूं मैश की ऑप्शन पे, जबकि यहां पर एक्सट्रूड लगा हुआ है, आपको वापस होम के ऊपर ही जाना होगा और ये रहा आपका एक्सट्रूड फेस की ऑप्शन, ठीक है। एक्सट्रूड फेस के ऊपर आ जाए और इसके इस एरिया पे क्लिक कर डालें, इस खाली एरिया पे, ठीक है। जैसे मैंने इसको क्लिक किया, ये ऊपर वाला एरिया देखिए, ऊपर वाला सेक्शन, आप देखिए जो सिलेक्शन आ चुकी है, एंटर करें एक पॉइंट यहाँ पे क्लिक कर दें और दूसरा पॉइंट आप यहाँ पे क्लिक कर दें, इसको आप स्पेस लगा दें तो देखिए आपके पास ये मुकम्मल ऑब्जेक्ट बनकर आ जाएगा परफेक्ट, ठीक है। अच्छा, अब आपने करना क्या है, इसको मूव कर देना है। आप तमाम ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करें, यहाँ पे मूव के ऊपर जाएं, क्लिक करें और सीधा अपने इस कॉर्नर पर आ जाएं। ये, ये जो आपका टॉप कॉर्नर बनता है यहाँ पे, ये देखिए, ये इस कॉर्नर पे आप इसे क्लिक कर डालें तो अब ये रहा आपका ऑब्जेक्ट। देखिए बिल्कुल परफेक्ट बना हुआ आ चुका है यहाँ पे। अब इसको कोई कलर दे देते हैं हम लोग। मैं कलर्स यानी कि मैं इसको एक लेयर दे देता हूँ, लेयर के अंदर जाकर इसको मैं कोई रूफ साइड देकर इसको कोई कलर दे देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। या आप इसके ऊपर डबल क्लिक कर डालें, आपने डबल क्लिक किया, आपके पास यहाँ से कलर्स आ सकते हैं। आप अगर कोई लेयर नहीं देना चाहते हो, आप इसको रूफ में छोड़ना चाहते हो तो इधर से कलर सिलेक्शन में चले जाएं। मैं इसको सिलेक्ट कलर और इसके लिए मैं यही कलर चूज करना चाहूंगा जो वॉल का है। तो अब मैं इसको क्लोज कर देता हूं, ये रहा। तो देखा स्टूडेंट्स, हमारे पास ये इसका ऊपर शेड भी बना हुआ आ चुका है। ये देखिए, मैं अब सिलेक्शन खत्म कर देता हूं। ये देखिए, ये मेरे पास परफेक्ट इसका ऊपर शेड बना हुआ आपके पास दिखाई दे रहा है। तो हम स्टूडेंट्स कहां तक पहुंचाए हैं, ऊपर शेड्स लगाने तक। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में मैं आपको इसी प्रोजेक्ट के ऊपर इसके टॉप पे रेलिंग लगाकर बताऊंगा आपको, यानी कि आपको रेलिंग कैसे लगानी है, उसका क्या तरीक़ेकार होगा, ठीक है। और उससे पहले एक मरतबा मैं तमाम चीज़ें अपनी अगेन, यानी कि मैं अपने पास इधर विंडोज़ को भी आ, वापस लेयर को ऑन करके आपको दिखाता हूं कि हमें अब कैसे दिखाई दे रहा है हमारा प्रोजेक्ट। लेयर पे गए और ये मेरा मैप मिरर को मैंने ऑन किया और उसके बाद मैंने अपने विंडोज़ को भी मैंने ऑन कर दिया है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को कि आपके प्रोजेक्ट आप कैसे दिखाई दे रहे हैं। अब देखिए जैसे जैसे मेरा प्रोजेक्ट बनता जा रहा है तो शेप मेरे सामने आ रही है कि हम लोग क्या बनाना चाह रहे हैं। देखिए ये रहा, क्लियर है। तो ये चीज़ अभी हमारे पास बन गई। I hope dear students आपको समझ आ रही होगी। प्लीज़ ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि आपको प्रैक्टिस करनी है। यहाँ पर एक जगह पर जहां पर मैं भूल गया था वो ये था, आपको होम के ऊपर आके और एक्सट्रूड फेस का यूज करना था। मैं मैश के अंदर जाके यहाँ से एक्सट्रूड फेस उठा रहा था, ठीक है। तो नहीं, होम के ऊपर आपको एक्सट्रूड फेस पे जाना है। इधर तरीक़ेकार क्या होता है, आप कोई भी फेस इसका पिक कर सकते हो ऑब्जेक्ट का। अब अगर इधर टॉप के ऊपर आप क्लिक कर दें यहाँ पे, तो ये मेरा ये टॉप एरिया आ जाता है। तो ये मेरा टॉप एरिया आ जाता है। आप इधर टॉप पे आए, जस्ट इसके टॉप एरिया पे आप क्लिक कर दें और इसको आप इसके बाद जिस तरफ भी आप स्पेसेस को बढ़ाना चाहेंगे, यानी कि आपने इसको सिलेक्शन देने के बाद जो भी आप इसको वैल्यू दे देंगे उस तरफ को ये निकल जाएगा, ठीक है।
और इस तरह से आपको अगर ये साइड्स वगैरह बढ़ानी है आप साइड्स पे क्लिक कर सकते हैं। एनी how जिस तरफ भी आप इसे क्लिक कर कर इसकी वैल्यू देंगे उस तरफ को ये निकल कर चला जाएगा। तो इंशाल्लाह डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होते हैं। उस वक्त तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। मजीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com, जहाँ पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको उर्दू ज़ुबान में स्टेप बाय स्टेप सिखाए जाते हैं। एंड में एक टेस्ट लेने के बाद आपको xpacademy.com की तरफ से सर्टिफिकेट भी इशू किया जाता है, जिसकी हार्ड कॉपी बजरिया TCS आपके बताए एड्रेस के मुताबिक आपको भेज दी जाती है। इंशाअल्लाह डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होते हैं। उस वक्त तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।